बिहार सरकार या बिहार सरकार के जितने भी तंत्र हैं वो तो हम लोगों को लाठी डंडा, यहाँ तक कि किसी कितने महिलाओं पे पेट्रोल डाला गया था सरकारी कर्मचारियों के द्वारा। आज मेरे यहाँ बिलीव कीजिएगा चावल और भिंडी का भुजिया बना है, खुशी से किचन में जाने का नहीं मन कर रहा है और न भूख लग रहा है, इतना खुशी है।
राजधानी पटना स्थित नेपाली नगर और Rajiv nagar में पिछले साल सरकार के द्वारा अतिक्रमण हटाने के नाम पर घरों के ऊपर बुलडोजर चलाया गया और उस मामले में आज Patna High Court की ओर से एक अहम फैसला दिया गया है। Patna High Court ने साफ तौर पे कहा है कि जो बुलडोजर चलाया गया था वह कानूनी रूप से गलत है। पहले आप इस नज़ारे को देखिए, देखिए घर को किस तरह ध्वस्त किया गया था आज से लगभग एक साल पहले। एनडीए की सरकार हुआ करती थी और सरकार के आदेश पर अतिक्रमण हटाने के नाम पर घरों के ऊपर बुलडोजर चलाया गया। कई घर जो नवनिर्मित थे, जो नया नया घर बनाया जा रहा था, उसके ऊपर सरकार के द्वारा बुलडोजर चलाया गया और घर को ध्वस्त कर दिया गया। और इस मामले में अब Patna High Court ने एक बड़ा फैसला सुनाया है और Patna High Court के द्वारा कहा गया है बिहार के मुख्य सचिव को कि छह सप्ताह के अंदर आप जांच कीजिए और जो दोषी हैं उसके नाम का आप पता करवाइए कौन है और उस नाम को सामने लाइए। साथ ही साथ सरकार को यह कहा गया है Patna High Court के द्वारा कि पाँच पाँच लाख रुपया मुआवजा दिया जाए उन सभी परिवारों को जिनके घरों के ऊपर बुलडोजर चलाया गया है। देखिए ये महिला है और सबसे ज़्यादा चोटिल अगर कहा जाए तो यह महिला हुई थी उस वक्त, क्योंकि इन्होंने अपने आशियाने को तोड़ने से बचाने का काम किया था। बच तो नहीं पाया, लेकिन पुलिस की लाठियां इन्होंने खाई, पत्थर इन्होंने खाया। क्या दृश्य था वह?
अब वो दृश्य हम लोग दोबारा याद करना नहीं चाहते हैं कि दोबारा हम लोग याद करें, लेकिन आज के चैनलों के माध्यम से हम लोग जज साहब को धन्यवाद देंगे और धन्यवाद के पात्र हैं कि जो हम लोगों को और यहाँ के किसानों को समझे और आज उन्हीं के कारण हम लोग यहाँ हैं। नहीं तो बिहार सरकार या बिहार सरकार के जितने भी तंत्र हैं वो तो हम लोगों को लाठी डंडा, यहाँ तक कि किसी कितने महिलाओं पे पेट्रोल डाला गया था सरकारी कर्मचारियों के द्वारा।
ये आप एक बड़ा इल्जाम लगा रही है कि सरकारी कर्मचारी पेट्रोल डाला।
लोग नहीं नहीं नहीं, इल्ज़ाम नहीं है, ये हकीकत है। हम लोग उस समय नहीं बोल रहे थे, लूटपाट मचाया गया कि यहाँ तक कि यहाँ, क्योंकि देखिए पुलिस छावनी में तब्दील हो गया था, बाहरी आदमी तो कोई था नहीं। बहुत सारे कीमती सामान जो यहाँ से है, बहुत सारे कीमती सामान उस समय यहाँ से गायब हुए थे। पूरा पूरा का पूरा हम लोग एकदम निसहाय हो गए थे सरकार के तरफ से।
अच्छा, अब तो फैसला सुना दी गई है सरकार के आदेश पर Patna High Court ने फैसला सुनाया है। सरकार को कहा गया है कि पाँच पाँच लाख रुपया मुआवजा दिया जाए। कितनी की क्षति हुई थी आपकी?
देखिए, क्षति का अनुमान तो हम इंजीनियर इंजीनियर नहीं हैं कि हम लगा सकते हैं, लेकिन क्षति पाँच लाख रुपए अगर जज साहब ने ये दिए हैं तो ये बहुत हम लोगों के लिए तो बहुत बड़ा ये है। लेकिन पाँच लाख रुपए का क्या, आप देखिए इस बिल्डिंग को इस तरह से तोड़ा गया था कि इसमें अभी अभी दस लाख रुपए का हमको लग रहा है कि मकान मालिक कर्ज में है। हमारा आप देख लीजिएगा पूरा बाउंड्री को तोड़ दिया गया था, मकान को भी तोड़ दिया गया था। हमको तो नहीं लग रहा है कि दस से पंद्रह लाख रुपए से कम का हमारा क्षति था केवल।
अच्छा, कई ऐसे घर हैं जो अभी भी खाली हैं, लोग यहाँ से जा चुके हैं अपने अपने घर को छोड़कर। क्या लग रहा है कि मतलब जो सरकार का फैसला अब आया है, यानी Patna High Court का जो फैसला आया है, उस फैसले के बाद फिर से यहाँ लोग आएंगे?
एकदम आएंगे, क्योंकि देखिए आज जो घर को छोड़ के कहीं गए नहीं हैं, वो रेंट पे हैं। क्योंकि उस समय जब बुलडोजर से मकान तोड़ा जा रहा था तो उस समय साथ साथ में बुल ये मोटर भी निकाल लिया जा रहा था। तो अगर कोई एक लाख रुपया लगा के आम आदमी मोटर गलाया है, वो दोबारा फिर मोटर नहीं ना डाल सकता है। ईंट पत्थर से मोटर के पाइप को भर दिया जा रहा था, सुविधा नहीं थी, सुविधा नहीं थी, तो अब लोग रेंट पे लेकर के रह रहे हैं। लेकिन जब अब फैसला आया जज साहब के को हम लोग फिर से फिर हम मैं धन्यवाद देना चाहूँगी और उनके माध्यम से फिर ये आशियाना बसेगा।
अच्छा, कहा जा रहा है कि अब जितने भी थाना प्रभारी रहे हैं इस एरिया के, सब पर कार्रवाई होगी। आप लोग क्या मांग उठाते हैं?
देखिए, थाना प्रभारी पे कार्रवाई होगी नहीं होगी वो कोर्ट का मामला है, उस पर हम कोई टीका टिप्पणी नहीं करेंगे, पहली बात। दूसरी बात रह गई कि आज तक थाना प्रभारी को भी मैं कहूँगी, मैं न बनाने के टाइम न एक रुपया दी हूँ, ना अभी तक किसी के सेटलमेंट के लिए मैं हमसे कोई बात हुआ है। तो इस मैटर में आप कहिएगा तो हम थाना प्रभारी के मैटर में ना हम कुछ जानते हैं और ना एसडीओ साहब के भी मैटर में कुछ जानते हैं।
अच्छा, खुशी है Patna High Court के इस फैसले के बाद?
बहुत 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 खुशी। आज आप लोग बिलीव नहीं कीजिएगा, आज हम लोगों के यहाँ जब सुबह में हम लोग लाइव देख रहे थे इस पे को, कोर्ट के मामला को, हाँ मोबाइल पे, तो सारे जेंट्स तो चले गए थे, महिलाएं सब लोग थी, थोड़ा बहुत हमारी जो क्षेत्र की सब साधारण सब साधारण महिलाएं हैं, जिसमें कि इंग्लिश में आप स्पीच देख रहे हैं थे कि कोर्ट का चल रहा था, सभी महिलाओं को नहीं समझ में आ रहा था।
कोर्ट मामले पर, यानी खुशी का माहौल है। हम्म।
जब जैसे ख़त्म हुआ मैं आई और यहाँ सबको बोली, आप बिलीव नहीं कीजिएगा कि खुशी के मारे हम लोग यहाँ खाना नहीं बनाए, खुशी के कारण। आज मेरे यहाँ बिलीव कीजिएगा चावल और भिंडी का भुजिया बना है, खुशी से किचन में जाने का नहीं मन कर रहा है और न भूख लग रहा है, इतना खुशी है।
तो निश्चित तौर पर एक वक्त था जब दुख के कारण घरों में खाना नहीं बन पाया था, क्योंकि सरकार के आदेश पर अतिक्रमण हटाने के नाम पर बुलडोजर चलाया जा रहा था। तो वहीं आज उस खुशी के कारण खाना नहीं बन पाया, क्योंकि खुशी उस बात की है कि Patna High Court ने फैसला सुना दिया है और सरकार को कहा गया है कि आप पाँच-पाँच लाख रुपया मुआवजा दीजिए उन सभी परिवारों को जिनके घरों के ऊपर आपने अतिक्रमण हटाने के नाम पर बुलडोजर चलवाया है। साथ ही साथ Patna High Court ने बिहार के मुख्य सचिव को कहा है कि आप छह सप्ताह के अंदर उन तमाम दोषियों की जांच करवाइए जिन्होंने इस तरह की गलतफहमियां पैदा की और उनके कारण इस तरह के कार्रवाई सरकार के द्वारा की गई राजधानी पटना के नेपाली नगर और Rajiv nagar में। खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। जुड़े रहें फर्स्ट बिहार के साथ। अपने सहयोगी आर्यन आनंद शर्मा के साथ विश्वजीत आनंद, फर्स्ट बिहार, पटना।
बायोम जो है मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान, जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented rankers batch.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।